वीदा पीपल हम भारत के लोग में जब हम बात करते हैं कि यहां सारे के सारे जो डिसीजन हैं वो कलेक्टिव होते हैं तो लोग इसको समझ नहीं पाते बहुत सारे जो जानका लोग हैं वो यह कहते हैं जी कि क्या आप संसद के पैरलल संसद बना रहे हैं या पारलियमेंट के पैरलल पारलियमेंट बना रहे हैं तो मैं उनको लिए यहां बता दूं कि दो तरह की व्यवस्थाएं पूरे भारत में चलती हैं एक व्यवस्था चलत परजा के लिये निशेद होता है, इसको व्यक्तिगी रचना, राजा की रचना, समनचना, इस्ट्रक्चार या उनका विधान बोल सकते हैं या मनु का विधान बोल सकते हैं उसी pattern पे भारत के जितने भी छोटे छोटे गुरूप हैं उन्होंने अपने गुरूप बनाए जितको वो संग्ठन कहते हैं तो वहाँ वो एक प्रधान बनाते हैं राजा की तरह वो राजा हो गया एक वहाँ अपना महासची बनाते हैं वो उनका महामंत्री हो गया एक वहाँ वो अपना ट्रेजरार बनाते हैं वो कोशाद्धर्श और खजांची हो गया कुछ वो अपने सची बनाते हैं सेकरटी बनाते हैं वो उनके दरवारी हो गये जो उनके चाप्रूस हैं और बाकी जंता हो गई जिसको सिर्फ लुटना है उनसे चंदा लेना है उनसे बनते रहते हैं, जो यहां जितने भी गुरुप हैं, उनकी ये स्वर्चना रही है, तो वीदा पीपल ने ये श्टडी किया, कि इस से रिजल्ट नहीं आ रहे हैं, दरसल अगर आप मनुस्मर्ति के आधार पे रचना बनाएंगे, अपने जो इस्ट्रक्चर है, अपने गुर लोग ने ये देखा, कि बुद्ध ने जो बनाया था, वो संगवाद था, वो गणवाद था, और वो बुद्ध से पहले भी विद्वान था, साके संग में गढ़ संग था, गढ़ के साब से वहां वोटिंग बारा होती थी, तो बुद्ध ने संग बनाए, संग के नियम ब बाद बोलते हैं तो कोई आदमी जब ये कहता है कि आप सम्विधान की तरह काम कर रहे हैं तो इसका मतल़ यह है कि हम सम्विधान का जैसा structure है वैसा structure यहां लागू कर रहे हैं और वीदा पीबल में जितने edition होंगे वो लोग करेंगे लोग आपस में चुनेंगे लोग अपने आप युसको बनाएंगे तो ये parallel system नहीं है क्योंकि parallel system जो government का है वो बड़ा system होता है हमने सिर्फ वहां से लोगों को अपने लोगों को इखटा करने का system लिया है किस system पे इखटा होंगे क्योंकि सरकार जो है सैना होती है मिलेटरी होती है पुलिस होती है नोट शापने का अधिकार होता है नोट इखटा करने का अधिकार होता है टेक्स लगाने का होता है देश-विदेश से संपर्क करने का अधिकार होता है सरकार का जो system होता है वो समविधान का नुसार बहुत बड़ा होता है इसलिए parallel नहीं है, ये दरसल वहां से concept है, कि जो व्यक्तिवाद के उलट में जो concept है, वो समविधानिक है, समविधानिक का मतलब है सम विधान, यानि कि जो विधान है, उनमें समता है, समता के विधान का जो concept है, वो समविधानिक concept होता है, भारत में सम्ता के विधान का कंसेप्ट है वही हमने यहां वीधा पीपल में लिया है सम्ता के विधान का कंसेप्ट सम्विधानी कंसेप्ट है उसी के अनुसार यहां बैठक होती है उसको हम संसद भी कह सकते हैं उसको हम सगन भी कह सकते हैं उसको हम house भी कह सकते हैं, उसको हम बैठट भी कह सकते हैं, उसको हम पूरे के पूरे सम्हों की मंतला भी कह सकते हैं, या परिसत की मंतला भी कह सकते हैं, परिसा भी कह सकते हैं, नाम आप कुछ भी दे दें, तो यहां सम्विधान लिया गया है, सम्विधान का जो अलट होता है वह होता है विसम विधान तो यहां विसम विधान नहीं है सम विधान है इसलिए पैलल नहीं है एगजेक्टली वही जो समता के नियम है समता के विधान के नियम है वही इसमें लागो किये गए है इसलिए चुकि लोगों को बताया जाता है अकवार में न्यूज में वो पैलल पैलल गौवर्मेंट बहुत सारा सुनते हैं तो उनको यह लगता है कि पैलल कुछ समविधान के पैलल है पैलल नहीं है एग्जेक्ली जो समता के विधान के नियम है वही नियम लिये गए है और लोगों को इखटा करने के लिए दुनिया के सभी देशों में सबसे अच्छे माने जाते हैं, वही लोग देश वक्ते हैं जो समता के विधान के नियम अपने संग्ठन में, अपने संग में, अपने समू में, अपने गुरुप में लागू करते हैं, तो भारत में, समण समाज में बुद्ध के बाद ये बीदा पीपल के अंदर पहली वार ये concept लिया गया है कि ये समविधान पे समता के विधान पे चलेगा इसका कोई व्यक्ति कभी भी सर्वे सर्वा नहीं होगा जो व्यक्ति चुना जाएगा उसको समविधान के तहत लोग सारे मताधिकार से चुनेंगे और इसका जो सर्वो परी होगा वो जो समविधान में नियम होते हैं वो नियम होगे आप कह सकते हैं कि भारत का समविधान इसका नेता रहेगा क्योंकि उसी में समता के नियम सारे के सारे हैं, नए नियम बनाने की आवसकता पढ़ नहीं सकती और पढ़ने की जोत भी नहीं है, कोई चेंज करना चाहे तो वो आपस में मिलके इसको चेंज कर सकते हैं, धन्यवाद मॉल्य कर आप माद नहीं सकते हैं, धन्यवाद झाल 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 झाल